हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Daal Bhare Karele, जिसे बनाने के लिए मैंने 1/2 kg Karele लिए हैं। उसे धोकर छीलकर बीच में कट लगाकर अच्छे से साफ़ कर लिया और इसमें मैंने नमक लगाकर 7-8 घंटे के लिए रख दिया इसे। फिर हम आधी कटोरी चने की दाल लेंगे और उसे धोकर भिगो देंगे 3-4 घंटे के लिए। फिर हम दरदरा पीस लेंगे मिक्सी में इसे और 2 चम्मच तेल लेंगे कढ़ाई में और इसे रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट हमें तेज़ आंच पर नहीं करना है, मध्यम आंच पर करना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और दाल को रोस्ट करने के बाद हम मसाले अचारी लेंगे, नमक, मिर्च, हल्दी, मेथरा, सौंफ, Amchoor, kalaunji और धनिया। इन सब मसालों को और 2 चम्मच अचार का मसाला लेंगे, आम के अचार का मसाला लेंगे हम। इन सब मसालों को इसी दाल में हम डाल देंगे और साथ में 2 चम्मच हम अचारी मसाला भी डालेंगे। आम के अचार के मसाले से ये मसाला बहुत ही स्वादिष्ट बन जाता है। इसको अच्छे से इसमें मिलाकर हम रोस्ट कर देंगे। ये दाल हमें दरदरी ही रखनी है, बहुत ज़्यादा नहीं पीसनी, ना मैशी बनानी है। इस, ठंडा करने के बाद इसको हम Karele के बीच में दबा दबा कर भर देंगे। सभी Karele इसी तरह हम भर देंगे और उसको धागे से बांध देंगे ताकि मसाला बाहर ना निकले तलते समय। इसी तरह मैं बाकी भी Karele सारे भर के बांध लूँगी और कढ़ाई में तल लूँगी। ये हमें सिम पर तलना है, बिल्कुल धीमी आंच पर, ताकि अच्छे से हमारे सिक जाएं Karele और कच्चे ना रहें। ये मैंने तल के निकाल लिए हैं प्लेट में। अब हम उसी 2 चम्मच तेल में हम प्याज और हरी मिर्च इनको सोते करेंगे। प्याज हरी मिर्च डालने के बाद जब वो लाल थोड़े से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना हमें, और ये Karele भी इसी में हमें मिक्स कर देने हैं। Karele मिक्स करने के बाद फिर से हमें वैसे ही अचारी मसाला डालना है। अब के बार हम रोस्ट करने के बाद ये मसाले हमें ज़्यादा नहीं डालने क्योंकि हम पहले भी डाल चुके हैं। थोड़ा सा नमक, मिर्च, हल्दी, सौंफ, मेथरा, Amchoor और धनिया, ये सब मिक्स करके हम 5 से 7 मिनट फिर इसे पका लेंगे और इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। हमारे अचारी Daal Bhare Karele तैयार हैं खाने के लिए। यकीन मानिए बहुत ही tasty होते हैं। और फ्रेंड्स, इसका रोस्टेड दाल का मसाला हम 10 से 15 दिन तक फ्रिज में रखकर स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी हमारा Karele खाने का मन हो उसमें भरकर हम फटाफट बना सकते हैं। आप इसको खाइए और खिलाइए।